किसान भाइयों नमस्कार, आज हम बात करेंगे chane ki kheti के बारे में। चने में फुटाव को हम कैसे बढ़ा सकते हैं। जी हाँ किसान भाइयों, आज एक ऐसा तरीका मैं आपको बताऊंगा जिससे चने की फसल में ज़ोरदार फुटाव आएगा। एक पौधे से ज़्यादा से ज़्यादा शाखाएं ब्रांचिंग निकलेगी और चने में फल फूल भी काफ़ी बढ़िया आएंगे। इस वीडियो को आखिर तक देखिए। जो नए साथी हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी के निशान को दबाइए। किसान भाइयों, आप हमसे इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, वहां से आप लगातार हमसे बातचीत कर सकते हैं। किसान भाइयों, गेहूं की तरह अगर चने में भी एक पौधे में ज़्यादा से ज़्यादा फुटाव यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा शाखाएँ निकलेंगी तो फल फूल भी बढ़िया संख्या में आएंगे और चने का उत्पादन बढ़िया निकलेगा। किसान भाइयों, चने की फसल में फुटाव को बढ़ा के, बढ़ाने के लिए किसान भाई अलग समय पर कई प्रकार की चीज़ों का प्रयोग करते हैं। किसान भाइयों, एक शानदार तरीका मैं आपको बताने जा रहा हूँ जिससे चने की फसल में काफ़ी अच्छा फुटाव देखने को मिलेगा। जब चने की बुवाई के बाद फसल 25-30 दिन के आसपास हो जाती है, उस समय पर आपको एक काम करना है, चने में पहला पानी लगा देना है। पहले पानी पर आपको एक एकड़ में 25-30 केजी के आसपास यूरिया का प्रयोग करना है। अगर खेत में नाइट्रोजन की या यूरिया की ज़रूरत नहीं है तो आप यूरिया का प्रयोग कम मात्रा के साथ कर सकते हैं। इसके अलावा यूरिया डालने के बाद पानी लगा दीजिए। पानी लगाने के बाद जब खेत से नमी सूख जाए उस समय पर खेत में कुल पे डोरे चला सकते हैं, निराई गुड़ाई कर सकते हैं, खरपतवारों को कंट्रोल कर सकते हैं, जिससे पौधे की जड़ों के पास अच्छी नमी देखने को मिलेगी। उसके बाद चने की फसल में आपको एक स्प्रे करना है। किसान भाइयों, स्प्रे के बारे में बात करें कि स्प्रे में किन किन चीज़ों का प्रयोग करना है, तो चने की फसल में एक शुरुआती स्प्रे में लेना है सस्ता सा कीटनाशक, जिसके रूप में आप इमामेक्टिन बेंजोएट को ले सकते हैं। काफ़ी अच्छा कीटनाशक है चने की फसल के लिए। इसी के साथ आपको मिलाना है एन पी के उन्नीस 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 को, जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की मात्रा पाई जाती है। तीसरी चीज़ लेना है कोई भी एक tonic. वैसे एन पी के देने के साथ tonic की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन आप किसी भी एक tonic का प्रयोग भी कर सकते हैं। फेंटेक प्लस या पोषक सुपर या कोई भी अन्य पोषक तत्व युक्त tonic आप ले सकते हैं। अगली चीज़ आती है फंगिसाइड। अगर फसल में उकटा रोग, जड़ गलन की समस्या है तो फंगिसाइड का प्रयोग कर सकते हैं। अगर यह समस्या नहीं है तो व्यर्थ का खर्चा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। यह स्प्रे आप चने की फसल में कर दीजिए। चने की फसल में गारंटी है सौ फीसदी जोरदार फुटाव होगा। मैंने जो तरीका बताया है वही तरीका आपको फॉलो करना है। अंत में स्प्रे करना है। स्प्रे में कीटनाशक के साथ एन पी के और tonic का प्रयोग करना है। पौधे में अगर फंगस है तो फंगस की रोकथाम के लिए फंगिसाइड मिलाना है। काफ़ी अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। चने की फसल में काफ़ी तगड़ा फुटाव आएगा, पौधे में ज़ोरदार फल फूल आएंगे। किसान भाइयों, अगर आप भी chana ki kheti कर रहे हैं और चने में फुटाव को बढ़ाना चाहते हैं तो मैं जो बातें बता रहा हूं उनको आपको फॉलो करना है, जिससे काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। किसान भाइयों, कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए कि आप चने में फुटाव को बढ़ाने के लिए कौन-कौन सी चीज़ों का प्रयोग करते हैं। मिलते हैं आपसे नए वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। जय जवान जय किसान।